Krishi Media and Tec किसानों के सपनों को दे एक नई उड़ान।
मैंने इससे कमा के वहीं मकान बनाया, वहीं एक बैंक को बिल्डिंग किराए पे दे रखी है।
किसान भाइयों, आज हम आए हैं मधुमक्खी पालन पर। रणवीर सिंह तोमर जी का जो मधुमक्खी पालन है वहाँ पर आज हम आए हैं। तो आज की इस वीडियो में आपको बताएंगे कि कैसे मधुमक्खी पालन की आप शुरुआत कर सकते हैं और क्या-क्या इसमें दिक्कतें आती हैं, क्या परेशानी आती हैं, सारी चीज़ें आपको बताएंगे। तो सबसे पहले आपका परिचय करवाते हैं।
मेरा नाम रणवीर सिंह तोमर है और मैं पिछले लगभग तीस पैंतीस साल से इस कार्य कर रहा हूँ।
जी। जी, जी।
उस समय मैंने किया था जब मैं बेरोज़गार था और ज़मीन भी मेरे पास कम था, कम थी और वैसे मैं किसान हूँ और इसे मुझे किसी ने उस समय बताया था कि मधुमक्खी पालन भी कुछ होता है।
जी, जी। जी। जी, जी।
तो उस समय जब मैंने ये समझा कि मधुमक्खी पालन होता है तो मेरे दिमाग में एक बात आई थी कि ये मधुमक्खी पालन से जो शहद निकलता है ये एक दवाई में काम आने वाला है, तो मैं सक्सेस हो सकता हूँ।
जी। जी, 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 जी।
तो मैंने अपने मन को शांत करके और मैंने ये प्रोग्राम शुरू किया।
जी।
और हम जो हम जो लोग हैं पठानकोट से दस बक्से लाए उस समय सन पिचासी छियासी में।
जी। जी, जी।
और उसके
तो तोमर जी, अगर हम बात करें तो लगभग आपको एक अंदाज़ा लेकर चलें तो कितना समय आपको इस काम में हो गया?
आ, मुझे लगभग ये समझ लो कि तीस पैंतीस साल तो लगभग हो ही गए हैं पूरे।
जी, जी, जी।
हाँ।
तीस पैंतीस साल का आपको एक्सपीरियंस है इसके अंदर।
हाँ, हाँ, बिल्कुल।
तो तोमर जी, आप पहले ये बताइए आपने इसकी शुरुआत कैसे की?
दरअसल में जब मैंने ये सुना, एक हमारे साथी हुआ करते थे, तो जब मैंने सुना कि भाई ये मधुमक्खी पालन भी कोई व्यवसाय है, तो मुझे उस समय बहुत ज़रूरत थी एक व्यवसाय की, क्योंकि ज़्यादा मेरे पे खेती थी नहीं, मैं बहुत थोड़े छोटे छोटा किसान हूँ।
जी। जी, जी। जी, जी, जी।
तो मुझे एक उद्योग की तलाश थी।
जी।
अब मैं कई उद्योगों में रेशम कीट पालन भी मैंने सोचा, थोड़ा बहुत किया, लेकिन मुझे मधुमक्खी पालन का जब पता चला तो मैं मधुमक्खी पालन में इंटरेस्ट इसलिए हुआ क्योंकि ये एक दवाई चीज़ है, दवाई में काम आने वाली चीज़ है, इसकी उन्नति हो सकती है।
जी, जी, जी। जी, जी।
उसके बाद मैं जा पठानकोट गया और पठानकोट से मैं दस बक्से खरीद कर लाया, जो उस समय एक हज़ार रुपये पर बॉक्स के लगभग था।
जी, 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 जी।
और मैंने अपने यहाँ लगाया।
जी।
तो उस समय एक्सपीरियंस क्या है तो बहुत अच्छा रिजल्ट आया, अच्छा शहद बना, लेकिन उस समय शहद लेने वाला कोई नहीं था।
जी, जी। जी, जी। इसके ग्राहक कम थे, मतलब कि जागरूकता नहीं थी इतनी।
हाँ। हाँ। हाँ, उत्पादन तो था लेकिन जागरूकता ना होने की वजह से कई परेशानी आती थी, कई साल तक लगातार परेशानी रही, लेकिन हम फिर भी इसी उम्मीद पर रहे कि उद्योग चल सकता है, हाँ।
जी। जी, जी। फायदा मिलेगा इससे। जी, जी। तो तोमर जी, अगर हम बात करें तो लगभग आपने जैसे इसकी शुरुआत की तो क्या आपने कहीं इसका प्रशिक्षण लिया या फिर कैसे आपने इसकी शुरुआत की?
हाँ, मैंने एक पठानकोट से ही एक व्यक्ति थे, उनसे उनका प्रशिक्षण लिया और मैंने गहन प्रशिक्षण लिया, अच्छा प्रशिक्षण लिया जिससे मैं सफल हो सकूं।
जी। जी जी।
और फिर मैं बार बीच बीच में भी उन लोगों से संपर्क में रहा।
जी जी जी।
और उसके बाद जो है जैसे जैसे मेरा काम बढ़ता गया तो शहद की डिमांड भी धीरे धीरे चलती चली गई।
जी जी। जी जी जी।
और सन नब्बे क्या दो हज़ार में आके तो काफ़ी डिमांड हो गई और काफ़ी लोग मेरे पास आने लगे।
जी जी।
मुझे ऐसा लगा कि मैंने जो उद्योग किया है उससे मैं किसी दूसरे को भी उद्योग दे सकता हूँ।
जी जी जी।
तो मैंने ठान लिया बहुत से लोगों को मैं उद्योग दूंगा और ट्रेनिंग मैंने खुद शुरू कर दी।
उद्योग जी जी जी।
अभी जो सैकड़ों लोगों को मैंने ट्रेनिंग दे चुका हूँ जो काम कर रहे हैं सक्सेसफुल, सब स्वयं काम कर रहे हैं।
अपना स्वयं काम कर रहे हैं,
सबसे पहले तो मैं अपने छोटे छोटे बच्चों को सफल बनाया जो आज मेरे अलावा वही काम संभाल रहे हैं।
जी,
मैं तो आजकल नहीं देख रहा, बच्चे ही काम देख रहे हैं।
जी जी जी।
और इस काम को हमें ये ऐसा लग रहा कि मेरा उस समय चुनाव बहुत ही बढ़िया रहा और जिससे मेरी आर्थिक आमदनी बढ़ी, समाज में भी मेरी इज्जत बढ़ी और दूर दूर तक लोग इस वजह से मुझे जाने के मधुमक्खी पालन ये करते हैं।
जी। जी। जी, जी। जी। जी जी। तो तोमर जी, जैसे कि आपने इसकी शुरुआत की, तो शुरुआती दिनों में लगभग आपको कोई क्या परेशानी आई, क्या दिक्कतें आई, वो भी थोड़ा सा आप बता दीजिए।
देखिए, शुरुआत में जब परे, कोई नया काम करते हैं उसमें परेशानी तो आती ही है।
जी जी जी।
अब जैसे बहुत सारी चीज़ दवाई बताने वाला नहीं था, इसमें कोई कोई छोटी मोटी बीमारी भी है, फीड कैसे दी जाती है ठीक से नहीं पता था, ये सब अपने आप ही अनुभव कर कर के सीखा, हाँ खुद हमने इसके सीखा और थोड़ी थोड़ी टाइम पे टेक्निकल आदमियों की मैं मदद लेता रहा, जैसे पूसा में भी गया और
जी जी। जी जी जी। जी जी। सीखा, सीखा। जी। जी। जी जी। यानी कि आपने प्रशिक्षण एक तरीके से छोड़ा नहीं, अपने आप को आप ग्रो करते चले गए, आपने सीखा जहाँ से आपको सीखने को मिला।
हाँ, हाँ। बिल्कुल। इसका रिसर्च सेंटर पूना है।
जी जी।
हाँ, तो वहाँ भी मैं गया। मैंने इसके लिए बहुत ही पापड़ पेल लिए, बहुत बहुत जगह गया, जहाँ पे भी पता लगता था वहीं जाता था, अधिकारियों से मिलता था और अधिकारियों ने भी बहुत, मुझे बहुत प्रोत्साहन किया और बैंक ने बहुत प्रोत्साहन किया।
जी। जी।
आजकल हमारा जो सिंडिकेट बैंक है उसने हमसे ट्रेनिंग भी दिलवाई, लोगों को लोन भी दिलवाया, हमने भी खुद लोन लिया।
जी, जी। जी, जी।
उसके बाद बढ़ोतरी के लिए हमें काफ़ी मैदान मिला जिससे हम वो इस काम को बढ़ाते चले हाँ।
जी जी। आपने और बढ़ा दिया। जी जी। तो तोमर जी, थोड़ा सा अगर इसके प्रॉफिट के बारे में अगर हम बात करें तो एक बॉक्स से अगर प्रॉफिट की बात करें तो लगभग लगभग कितना प्रॉफिट हो जाता है एक बॉक्स से?
देखिए, एक बॉक्स इस समय जो है हमारा प्रोडक्शन घट गया, अन्य तो पहले 50-60 किलो एक बॉक्स से हम उत्पादन करते थे।
जी जी। तो 50-60 किलो आप जैसे उत्पादन बता रहे हैं तो वो लगभग कितने दिन के अंदर 50-60 किलो
वो एक साल के अंदर है जो सीजन हमारा है।
जी, जी, जी। एक साल के अंदर,
एक साल के अंदर हमारा सीजन जो है अक्टूबर से शुरुआत होके और मई जून तक, उस समय तक ये इसका प्रोडक्शन 50-60 किलो होता था।
जी जी जी।
लेकिन अब दवाइयों की जो इस्तेमाल होता है ज़्यादा फ्लावर पे, तो उससे उत्पादन हमारा घट गया है मौसम के भी वातावरण से भी हाँ।
जी। जैसे कि परिस्थितियाँ चेंज हुई हैं तो उनके मुकाबले इसका जो प्रोडक्शन जब होता था वो अब नहीं होता।
जी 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 हाँ। उत्पादन है वो घट गया। अब भी हाँ पंद्रह बीस किलो ही रह गया है पर बॉक्स।
जी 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 जी।
जी।
पंद्रह बीस किलो एक बॉक्स से हो जाता है।
एक बॉक्स है। अगर
तो लगभग अगर हम एक अंदाज़ा माने तो लगभग मोटा माटी कितना प्रॉफिट हो जाता है, कितने बॉक्स हम एक जगह पर रख सकते हैं?
हम एक बॉक्स जो सीज़न के वहाँ पे क्षेत्र का पहले सर्वे करेंगे, सर्वे में देखेंगे कितना यहाँ पे फ्लावर होता है, क्योंकि ग्राउंड फ्लोरर जितना भी है, जो डेकोरेशन के फ्लावर हैं उनसे तो कोई शहद नहीं मिलता।
जी। जी जी। जी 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 जी
जैसे सरसों का खेत है, यूकेलिप्टस है, बहु मात्रा में जितने भी होंगे उनसे हमें शहद मिलेगा और हमें जो है किसान को उत्पादन का उसका क्रॉस पॉलिनेशन का फ़ायदा मिलेगा।
जी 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 जी।
जी।
तो आप थोड़ा सा अपना एक बार एड्रेस बता दीजिए कि आपका प्रॉपर एड्रेस क्या है, कोई अगर आपसे ट्रेनिंग लेना चाहता है तो वो किस प्रकार ले सकता है?
देखिए मेरा जो है नाम तो मैंने बता ही दिया, रणवीर सिंह तोमर, और मैं मेरठ का रहने वाला हूँ।
जी।
मेरठ से गढ़ के लिए जो रोड जाती है उस पर मऊ खास ऑन रोड गांव है, ऑन रोड ही मेरा आ, मकान है।
जी। जी जी जी।
और मैंने इससे कमा के वहीं मकान बनाया, वहीं एक बैंक को बिल्डिंग किराए पे दे रखी है, आने जाने की कोई परे, परेशानी नहीं।
जी जी जी।
जब भी चाहे कोई व्यक्ति मेरे से सीखने के लिए आ सकता है, वो स्वतंत्र है।
जी जी जी। जी।
एक बार फ़ोन करके आए और मैं उसे अपने बच्चों से कहूँगा कि अच्छी तरह अटेंड करें, मैं भी उसे बताऊँगा।
जी। जी जी जी।
और कभी मैंने धोखा किसी से नहीं।
तो तोमर जी आप कॉन्टैक्ट नंबर भी बता दीजिए उन्हें।
आ, मेरा नंबर है सत्तर साठ बयासी छियासी बयासी और नौ सौ इकहत्तर नौ सौ तिहत्तर नौ सौ छत्तीस तीन।
जी। जी। जी जी जी। तो किसान भाइयों ये इनके दो कॉन्टैक्ट नंबर हैं, आप इनसे डायरेक्टली संपर्क कर सकते हैं जैसा कि तोमर जी ने बताया। तो तोमर जी आप थोड़ा सा दिखा भी दीजिए इसके बारे में कि कैसा क्या इसका जो प्रोसीजर होता है वो होता है, वो भी थोड़ा सा आप दिखा दीजिए।
मैं एक बात एक बात और कहनी चाहूँगा कि मुझे शौक़ है, कोई आदमी अगर एक मेरे से उद्योग शुरू कर सकता है तो मैं ये समझता हूँ कि मैं एक कदम और आगे बढ़ गया।
जी। जी जी। जी जी।
ज़्यादा से ज़्यादा लोग आएँ और सीखें और इस काम को करें।
जी।
किसान के लिए बहुत ही लाभकारी और उन्नत किस्म का उद्योग है, जिसमें कहीं कच्चा माल ख़रीदना नहीं पड़ता और सारा एग्रीकल्चर से फ्री मिलता है।
जी। जी जी। जी। जी जी।
तो ऐसा उद्योग बड़ा मुश्किल ही मिलता है जो कच्चा माल हमें ना ख़रीदना पड़े, फ्री में मिलता है।
जी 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 जी। एक एक तरीके से कह सकते हैं किसान इसे अपनी खेती के साथ साथ में कर सकता है, उसे अलग से कोई लैंड की ज़रूरत वगैरह नहीं पड़ेगी।
तो हाँ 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 जी। अपने नहीं लैंड तो थोड़ी बहुत चाहिए, किराए पे रखने के लिए भी चाहिए, हाँ, लेकिन अगर अपनी है तो सबसे अच्छी बात है, नहीं तो फ्लावर एक डेढ़ डेढ़ दो दो किलोमीटर तक दूर जाती हैं मक्खियाँ और वहाँ से कलेक्ट करके शहद हमें देती हैं।
जी जी। जी जी जी। जी जी जी। जी जी जी। जी जी जी।
ठीक।
तो तोमर जी थोड़ा सा आप दिखा दीजिए इसके कि क्या कैसा क्या प्रोसीजर रहता है इसका।
तो किसान भाइयों, आप देख सकते हैं ये इस समय इसके अंदर जो हनी है वो भरा हुआ है।
कुछ भी, भी शुरू होगा।
इस समय मक्खियाँ अपना काम कर रही हैं, ये शहद ला रही हैं और इसके अंदर जो है एकत्रित कर रही हैं। ये आप देख सकते हैं ये ये बॉक्स है। तो तोमर जी ये भी बता दीजिए, ये येलो येलो हम देख पा रहे हैं, ये क्या चीज़ है? और
ये जो येलो जो है ये है इसका परागकण जो फूल से दो चीज़ लाती है मकरंद और पराग।
जी। जी।
तो पराग भी जमा अपने खाने के लिए करती है और मकरंद भी जमा करती है।
जी। जी।
मकरंद जब जब बहु मात्रा में हो जाता है तब हम उसे उसे एक्सट्रैक्ट कर कर मशीन के द्वारा निकाल लेते हैं।
जी जी जी। जी जी।
और ये जो पोलन है इसको हम ज़्यादा यूज़ नहीं करते मक्खी अपने आप ही यूज़ करती है।
जी। जी जी। ये एक तरीके से कह सकते हैं मक्खी का फ़ीड के तौर पे उसे यूज़ करती है ये।
जी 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 मक्खी की फ़ीड है ये। और दूसरा देखिए इसमें तीन तरह की मक्खियाँ पाई जाती हैं।
जी जी। जी।
एक तो रानी और एक कमेरी और एक नर।
जी जी।
नर तो आजकल बहुत कम मिलेंगे क्योंकि सीज़न स्टार्ट है।
जी जी।
और इसमें जो है ये सारी कमेरी मक्खियाँ हैं।
जी।
जितनी आप देख रहे हैं ये इसका ब्रूड है ये ऊपर शहद भरा हुआ है और रानी भी इधर इसमें कहीं इधर उधर घूमती है हमें मिल जाएगी।
जी। जी। जी।
देखिए ये चीज़ और देखिए शहद इसमें भर दिया है और ये शील्ड मार दी है इसने।
ये
ये प्योर शहद है जिसे हम अगर शहद कहेंगे तो प्योर ये कभी ख़राब होने वाली चीज़ नहीं है।
जी जी। यानी कि इसके अंदर जो शहद, ये शहद भरा हुआ है ये इसके अंदर ये ये किसान भैया आप देख सकते हैं, इसको डायरेक्टली यूज़ कर सकते हैं आप।
ये अंदर हाँ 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 ये एकदम प्योर शहद होता है। हाँ डायरेक्ट यूज़ कर सकते हैं और इतना अच्छा शहद है इसमें कोई भी किस तरह का ना फंगस आएगी ना इसमें कभी हो।
जी जी जी। जी। कोई एक तरीके से कह सकते हैं कोई केमिकल वगैरह कोई नहीं, कोई चीज़ नहीं है इसके अंदर।
हाँ ना ना कुछ नहीं कुछ नहीं जो फ्लावर से लाया है वही चीज़ है।
जी जी जी, प्योर है एकदम।
हाँ ये
ये ये तो ये आप देख सकते हैं ये रानी मक्खी है जो कि एक बॉक्स के अंदर एक ही होती है।
हाँ एक ही रहती है पूरे बॉक्स के अंदर।
ये आप देख पा रहे होंगे, ये इसका साइज़ थोड़ा बड़ा होता है और ये बॉक्स के बाहर भी नहीं जाती शायद।
ना ना बाहर नहीं जाती। बाहर जाती है जब हम इसे मक्खी ज़्यादा हो जाती हैं डिवाइड करने की लापरवाही करते हैं जब एक क्लस्टर बना के बाहर निकल जाती है जिसे स्वार्म कहते हैं।
जी। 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 जी जी
हाँ जो वही मक्खी निकलती है जो अच्छी किस्म की होती है अच्छी किस्म की ये सब इसमें कमेरी मक्खियाँ हैं।
जी। जी जी जी। तो ये रानी मक्खी जो होती है, थोड़ा सा तोमर जी इसके बारे में बताइए, इसका ये काम क्या करती है ये?
ये केवल एगलिंग देने का काम करती है और पूरे एक बार मेटिंग होने के बाद पूरे तीन साल तक एगलिंग करती रहेगी उसी से।
जी। जी जी।
हाँ केवल इसे फ़ीड खाना और एगलिंग करना फ़ीड खाना एगलिंग करना इसका कुछ काम नहीं है।
जी।
बाकी कार्य जितने भी हैं ये वर्कर जो हैं इन्हीं के कार्य हैं।
जी। तो तोमर जी अब अंत में आप कोई चीज़ अगर बताना चाहते हो तो वो भी बता दीजिए इसके बारे में।
मैं तो अंत में यही कहूँगा कि जितने नवयुवक हैं और बेरोज़गार हैं वो अपने को बेरोज़गार ना समझते हुए वो हमारे पास आएँ हम उन्हें रोज़गार देने की कोशिश करेंगे।
जी। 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 जी।
उनकी अगर मन इच्छा है तो हर तरह से उनकी मदद करेंगे और अपनी अर्निंग के साथ उन्हीं की भी अर्निंग बढ़ाने की कोशिश करेंगे।
जी। जी जी जी।
वो लाभ उठाएँ और आएँ हमारे पास आएँ और सीखें और करें।
जी।
हम सारी उन्हें
एक तरीके से पूरा सहयोग करेंगे आप।
पूरा सहयोग करेंगे कोई किसी तरह का कोई समस्या नहीं है।
जी जी।
हाँ।
तो किसान भाइयों, जैसे कि हमारे साथ तोमर जी थे, तो इन्होंने आपको जानकारी दी, मधुमक्खी के पालन में डिटेल से बताया। प्रशिक्षण आप लेना चाहते हैं तो वो इनके पास आकर ले सकते हैं और हर तरीके की आपकी ये हेल्प करेंगे। कॉन्टैक्ट नंबर भी इन्होंने आपको बता दिया है, साथ में अपना एड्रेस भी इन्होंने आपको बता दिया है। तो सबसे पहले तोमर जी का बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जो इन्होंने हमारे लिए और आप लोगों के लिए कि अपना कीमती समय निकाला, और आप लोगों का भी बहुत बहुत धन्यवाद करते हैं जो आपने वीडियो को यहाँ तक देखा। और वीडियो अगर आपको पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करिएगा, साथ में चैनल को Subscribe करिएगा। मिलते हैं आपसे अगली ऐसी किसी शानदार वीडियो में, तब तक के लिए धन्यवाद।